राश्टपती महोदै, सर, मैं ड्राफ्टिंग कमिटी द्वारा निश्चित की हुई समविधान की रूप रेखा को प्रस्तुत करता हूँ और निवेधन करता हूँ की इस पर विचार किया जाए राश्टरपती महोदई सर मैं ये सदन में उपस्तित उन लोगों में से एक हूँ जो जानते है कि इस समिदान का मसोदा तयार करने में डाक्टर अमबेट करने कितनी मेनत और लगन खर्च की है शायद सदन को पता हो कि उसके द्वारा मनोनित साथ सदस्यों में से एक ने इस्तिफा दे दिया और उसकी जगर किसी और को नहीं लिया गया एक सदस्य थे अमेरिका में तो उनकी जगर भी खाली रही और एक और सदस्य अपने कुछ कामों में राज्य के कामों में व्यस्त रहे इसलिए उनकी जगव भी खाली रही ये क्या दो सदस्य दिल्ली के बाहर थे और शायद सेहत की वज़े से शामिल न हो सके इसलिए आखिर में हुआ यूँ के मसोदा तयार करने का सारा भार आ पड़ा डॉक्तर अमबेटकर पर आओर मुझे कोई शक नहीं कि हम सब उनके अनुविहित है मुझे जो भी श्रेय दिया जा रहा है वो मेरे अकेले का नहीं है इसका कुछ हिस्सा जाता है सर बियन राव को जो कि हमारी इस सभा के समवेधानिक सलाहकार है जिन्होंने ड्राफ्टिंग कमिटी के विचार करने के लिए समवेधान का कच्चा मसादा तयार किया इस श्रेय का कुछ हिस्सा उस ड्राफ्टिंग कमिटी के सदस्यों को भी जाना चाहिए मैं यहाँ पर समवेधान की अच्छाईयां गिनाने नहीं जाओंगा क्योंकि मुझे लगता है कि समवेधान कितना भी अच्छा क्यों नहो वो अंततय बुरा साबित होगा अगर उसे इस्तेमाल मिलाने वाले लोग बुरे होगे और समवेधान कितना भी बुरा क्यों नहो वो अंततय अच्छा साबित होगा अगर उसे इस्तिमाल में लाने वाले लोग अच्छे होगे इसलिए जनता और उसके राजनीतिक दलों की भूमिका को संदर्ब में लाए बिना सम्विधान पर कोई भी निर्ड़े देना या कोई भी टिपणी करना मेरे विचार में गर्थ होगे धन्यवाद यहां आसन पर बैठे हुए और प्रते दिन की कारवाई को देखते हुए मुझे ये प्रतीत हुआ जो साइट किसी और को ना हुआ हो कि कितने उसाह और लगन के साथ सम्विधान समीती के सदस्यों ने और खास तोर से उनके चेर्मेंट डॉक्टर अंबेटकर ने अपनी खराब स्थेहत के बावजूद ये काम पूरा किया